नमस्कार दोस्तों टेक्नोलजी एक प्रिडियो चानमा आपका स्वाखत है तो आज हम एक ऐसी चीज के बारे में बात करने जा रहे हैं जो देखते तो सब हैं लेकिन खुलकर के बात कोई नहीं करता है और जो कि एक बहुत जादा सीरियस टॉपिक है इसके बारे में खुलकर इंफेक कैसे कर सकता है किस तरह से आपके अपिटर को Mailware, Ransomware, Spiware किस तरह से ये website फैला सकती है आप ए ने कंप्योटर तहुकर किस तरह से आपको फाल कर सकती है क्या डिफरेंस होता है कौन सी वेब्साइट अच्छी होती है और और अनलाइस करेंगे कुछ जम बात करने वाले हैं तो इस वीडियो को शुरूर से लेकर एंट तक जरूर देख लीजिएगा अगर देखो पॉन फटकर भी अगर अब देखा तो जो भी नॉमल विपसाइट चाहिए यूट्यूब भी या फ्न तरह से पैसा एडिविड हैं वह किस तरन से पैसा कमाती है एड़िटाइब्स क्लिक करते तो आप में और जाता पैसा मिलता है इस तरह से जितनी भी नॉमल लेकिन जितनी भी नॉर्मल वेबसाइट पर एड होते हैं वो ज्यादा तर किस वेबसाइट से आते हैं देखिए आप इतनी बड़ी कोई कंपनी तो है नहीं Google तो है नहीं कि आप अपने एड्स खुदी मैंटेन कर सके खुदी अपनी एड्स अपनी वेबसाइट पर लगा सक तो यह कां कौन करता है जिसे यूचीउब पर भी अटर्स काम करता है ज्यादा तर तो場偉र करता है कि बहुत खुदी पैसे देता है आप को जैसे कि अगर नॉर्मल कोई कोई वेबसाइट बंदा ब्लॉग बनाता है त उसको जितने पैसे मिलने मिलने चाहिए उन एड्स से उतना अगर आपको मिली है तो आपकी याफिक जन्ग। रहा है। नहीं होता है गूगल की ही है गूगल का न में any एक गूगल है लोतके ह्म जैसे मुझे पता है म मैं एक क्ष allow सेंट पर मैं कुछ भी बता रहा हूं या किसी भी चीज की पोस्ट जाल रहा हूं वह पोस्ट अगर अच्छी है तो मैं एडसेंस को जाकर बोलूँ मैं एपलाइ करूंगा आप मेरी वेबसाइट पर लगा दो वह उसको रिव्यू करेंगे है मिनिमम मिनिमम पांच दिनों में हो जाता है रिव्यू करने के बाद वह देखेंगे कि आपके अच्छी तो आपके लगाएंगे नहीं तो नहीं लगाएंगे लेकिन गुछ वेबसाइट ऐसी होती है जिनको बस अपने ऐड चलाने से मतलब होता है क्योंकि उनके पास जानते हैं कि अब आप समझ सकते हैं कि अगर बाइड जा कर लिखेश के हैं बाइड जो बड़ी नज़र आएंगी लेकिन वोज फिर्ट रहते हम आप जानते ही इंट यह नहीं तो बात कर लिया हमने कि यह वेिशाइट पैसा कैसे बनाती है और मैंने आपको बता दूँ कि Addison से 5 गुना शे गुना साथ गुना ज्यादा पैसा आपको यह एडस दे देते हैं अगर अगर एक डॉलर देगा एक क्लिक के अगर आपको Addison 1 देगा CPC तो यह आपको टो च्छे डॉलर 50 दॉलर ऐसे देगा तो अब आप समझ सकते हैं कितना ज्यादा डिफरेंस हो गया income में दोनों की अब हम बात करते हैं कि यह website malware spyware ऐसे जो भी वाईरस वगएरा होते हैं किस तरह से फैला रही है चेब हैसिए आपको चुछ क्लिक करते हैं व अथट्य आपको प्रॉडथ दिखाते युग्स पर उन गया फोगने कर पो आइसी यह एक्ची आईट की चैन में भूंती रही दिखते हो पैसे मिलनी ध एन जब होती है तो इन में होता क्या है कि सबसे पहले सबसे पहली और इंपोर्टन सबसे क्रे पार्टन जितनी भी popular websites हैं वो भी ये काम करती हैं अब जैसे कि सबसे पहले विबसाइट करती हैं सबसे पहले आपको verify कराएंगे कि आप real में human हो और फिर बस उनको target मिल गया वह उन जो chatting करते हैं उसी के थुरू आपको ransomware, malware, spyware पहुचा देगी और बस फिर जो होना होगा वो आपके computer के साथ हो जाएगा और अगर आपके किसमा ज्यादा अची रही तो ransomware आ जाएगा वह नकराए तो आपको याद ही होगा ऐसे ही बहुत सारे ransomware आ सकते हैं आपके computer में और आपकी privacy को भी बहुत ज्यादा risk है अब बात करते हैं कि android phone में यह देखना चाहिए कि नहीं देखना चाहिए तो देखिए अब बहुत ज्यादा यह climax आप बोल चकते हैं इस वीडियो का android phone में क्योंकि ज्यादा तर लोग है android phone में सर्फ करते हैं सारी website को अगर आप यह सोचते हैं कि Google Chrome के इनको नेटो टेप में आप जाके या कोई भी ब्राउजर के प्राइवेट प्राइवेट जो भी सर्फिंग वाला मोड होता है उसको अगर आप आप कर लेते हैं तो आपको कोई ट्रेस नहीं कर सकता तो यह बिल्कुल गलत है आपके ISP इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर चाहे वो जी ओ रिलायंस हो या फिर आइडिया हो यह सब आपको ट्रेस तब भी कर सकते हैं क्योंकि इनके थूई आप होकर जा रहे हैं इनको नेटों का मतलब यह नहीं होता कि आप तो मतलब हाइड हो चुके हैं बिल्कुली तो इनको टेम में होता क्या है बस हिस्ट्री सब कर नहीं आती है और सब कुछ हो है एस्ट्री कोफि वगएरा ट्रेस वगएरा नहीं होती है आपके computer में नहीं रहता है लेकिन ISP को सब पता रहता है तो अब हम बात किया करने वाले Android पॉन्स के आने में Android पॉन में आप Incognito टेप चालू कर लेते होंगे यह जो वेबसाइट होती है पॉपलर वेबसाइट देखो वेबसाइट कुछ जो भी वेबसाइट होती है जितने भी moving अगरा objects होती है एक तरह से आप बोल सकते हैं जितने भी programming का काम होता है वेबसाइट में वो सब Java script करती है तो Java script एक ऐसी code है जो आपके computer के साथ interact कर सकती है और Java script देखिए जैसे फोन में आपने देखा होगा कहीं कहीं पर आपने क्लिक कर दिया तो आपका फोन वाइब्रेट होने लग जाता है बहुत तरह की चीज़ हो जाती है आपको फोन वाइब्रेट करने लगता है आवास करने लगेगा और ऐसी आवाज आएगी threat has been detected ऐसी आवाज आ सकती है ऐसी आवाज बहुत बार आई है मेरे फोन में खैर यह सारी आवाज एंटिवास वगेरा कि आती है न ऐसी वेब्सेट आपको क्रोम में आने लगेगी वह बोलेगा लिए आपको बताई दिया इस वजह एंड्रोइड फोन में अगर आपने देखा तो दस गुना ज्यादा खत्रा एंड्रोइड फोन में देखने में अगर आपने पीसी में देखा तो चलो फिर भी एकल को आप से पो सकते हैं लेकिन एंड्रोइड फोन में देखा तो आपकी प्रैवेसी को बहुत ज्यादा खत्रा रहता है और अगर आप कंप्यूटर से अपने नेट बैंकिंग वगरा करते हैं नेट बैंकिंग करते हैं क्रेडिट कार्ट वगरा की जो भी प्रांसेक्शनल इंफॉमिशन वगरा ज पाहते हैं वगरें तो चुरौ स सकते हैं अपने गलत साफ्य कंदAY करें काम में ले सकती है इसलिए हर एक वेपसाइट पर र्जिस्टर नहीं किया जाता है हर गफ्का honest अब वानले में वेड़ान को के बारे लेकिन एक बात प्रसे सुन ली जीए अगर आपने किसी एरी गेरी वेबसाइट पर रजिस्टर कर लिया तो आपकी क्रेडिट काट की इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा पैसे कटने लगेंगे उसमेंसे जितने भी आपको पता भी नहीं चलेगा कप कट रहें हैं कितने कट रहें हैं उपर से यह इंफॉर्मेशन दूसरे को बेची भी जा सकती है इस वज़े से किसी भी मैं बार-बार बोलना ह एर यह वबसाइट पर पिससरथ मत करना नहीं तो आपके पैसे कट रहेंगे अब बात कर लेते हैं कि अगर विजिट करना भी है तो कैसे करें तो देखिए आई-ए-ए-श-प आपका सर्विस-प्रोवाइडर सबसे पहली चीज़ करनी का इंटरेंट सर्विस-प्रोवाइ वीडियो बनाया था अगर वो नहीं देखा तो वो जाकर देख लो तो VPN चालू कर लेंगे तो क्या होगा आपकी IP फ्रेस नहीं हो पाएगी मतलब internet service provider को यह पता नहीं चलेगा कि आपने क्या सर्फिया internet पर अगर आप VPN चालू कर लेते हैं तो तो पहला तो यह हो सकता है कि आप internet service provider से बच जाएं दूसरी चीज़ आप यह चीज हंड्रेट परसेंट दिमाग खोल के सुन लीजिए कि दो देखिए जाला चार आप internet अगर आप यूट्यूब पर अपने जितना जोटा है और आपने जितना जोटा है आपने जितना जोटा है यूट्यूब खुल जाएगा लेकिन इस पी को यह पता रहेगा कि यूट्यूब इसने खोला है तीन बज़े से लेकिए तक चार बज़े तब यूट्यूब च लाया है यूट्यूब के अंदर क्या सवर्ल्पाने चल पाता क्योंकि którzy आई سट्टी पिैस्टनेक्शन सेकिरर कनेक्शनन नहीं रहता है स्ट्टीप सी एक्छी ऐस्टति पर प्रता है तो कोई इसको नहीं ट्रेस कर पाता इतनी असानि से लेकिन सब्सक्राइब चलो कि यह पता रहेगा और आपना विपैन चलो नहीं कि तो यह तने वजे इतने इतने वजे तक रहा है फिर इसने यह बंद किया है यह website ISP को इतना पता चल जाएगा अब एक बहुत ज्यादा important topic पर बात करने वाले हैं जो आपको jail भेज सकती है जी हाँ jail भेज सकती है आपको पता होगा 18 plus ही यह सारे काम illegal होते हैं अगर 18 minus वाले जितने भी 18 से कम वाले वीडियोज हैं जो 18 से कम ह होते हैं जो की डाक वेपर देखते हैं जो वीडियोज चाहिड पॉन एक्चली तो यह जो वीडियोज होते हैं अगर यह आपने देखा या फिर कहीं पर upload किया तो आपको jail हो सकती है यह काम illegal child pornography is illegal दोस्तों फिलाल कर दो के लिए देखने के आपको बहुत शुक्रीया वीड आप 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 स्वर्ल